प्यारे बच्चों, चलिए आज हम लोग class 10th की NCERT मैथ पढ़ाना शुरू करते हैं। जैसा कि प्यारे बच्चों हम लोग द्विघात समीकरण पढ़ रहे थे, ये मैथ का चैप्टर है, चौथा चैप्टर। तो इसमें हम लोग पिछले दिन पढ़े थे कि पूर्ण वर्ग विधि द्वारा द्विघात समीकरण का हल या मूल कैसे निकाला जाता है। जैसा कि जानते हैं, अगर हल भी बोलेगा या मूल भी बोलेगा तो दोनों बात एक ही होता है। यानी कि अगर हल का बात किया जाए और मूल का बात किया जाए तो प्यारे बच्चों तीन तरीके से निकाला जाता है। जैसा कि आप रैखिक समीकरण को प्रतिस्थापन विधि, तुलनात्मक विधि, वज्रगुणन विधि और भी बहुत सारे मेथड से हम लोग निकालते थे। उसी तरीके से अगर बोलेगा कि द्विघात समीकरण को हल कीजिए तो इसका भी हल करने के लिए तीन नियम है। ठीक है, पहला का नाम है गुणनखंड करके, जैसा कि हम लोग पहले सीखे, फिर है पूर्ण वर्ग विधि बनाकर, और आज हम लोग सीखेंगे प्यारे बच्चों द्विघाती सूत्र के माध्यम से। ठीक है, तो ये एक तरह का थ्योरी हम लोग सीख रहे हैं जो एक्सरसाइज 4.3 के लिए है। यानी कि जो अभी हम लोग सीख रहे हैं प्यारे बच्चों, ये अगर आप सीख पाएंगे तो 4.3 एक्सरसाइज में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हम लोग दो मेथड पहले ही सीख चुके हैं, गुणनखंड और पूर्ण वर्ग विधि क्या होता है। तो आप इन चीज़ों को जो थ्योरी में हम लोग सीख पा रहे हैं, आप इन चीज़ों को फार्मूला के तौर पे भी नोट किया कीजिए, क्योंकि हो सकता है आप इन चीज़ों को फार्मूला या फिर कैसे करना है आप अगर भूल जाएं तो ये कॉपी देखेंगे तो पता चल जाएगा। तो चलिए हम लोग आज पढ़ने वाले हैं द्विघात समीकरण का सूत्र के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि द्विघात समीकरण किस रूप का होता है। प्यारे बच्चों, द्विघात समीकरण का जो रूप होता है वो x square plus b x plus c बराबर जीरो होता है। यानी a x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूप का होता है द्विघात समीकरण। क्योंकि द्विघात समीकरण का मतलब ये हुआ कि अधिक से अधिक पावर कितना रहना चाहिए, दो रहना चाहिए। तो यहाँ पे दो पावर है, तो इसलिए द्विघात समीकरण का ये जनरल रूप है। यहाँ से आपको समझना होगा प्यारे बच्चों कि जो एक्स स्क्वायर का जो गुणांक होता है उसको हम ए बोलते हैं। एक्स स्क्वायर के बगल वाला को ए बोलते हैं, एक्स वाले के बगल वाले को बी बोलते हैं और बिना एक्स वाले को सी बोलते हैं। ये बात आपको याद रखना होगा। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं, two x square plus three x plus eight, ये एक द्विघात समीकरण है। अब इस द्विघात समीकरण में अगर आपको ए का मान बोलेगा तो ए का मान कितना करेंगे, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, दो है, तो एक्स ए का वैल्यू हो गया दो। एक्स के नज़दीक वाला एक्स के पास क्या है? तीन, तो इसलिए हम बी का वैल्यू तीन बोलेंगे। और बिना एक्स वाला क्या है? आठ, तो सी का वैल्यू आठ हो गया। यानी प्यारे बच्चों आप ऐसे याद रखिएगा कि जो भी स्क्वायर वाला होता है, एक्स स्क्वायर, पी स्क्वायर, कुछ भी स्क्वायर रहेगा उसके वाला, उसके पास वाला को ए बोलेंगे और एक्स वाला के साथ जो रहेगा सटा हुआ उसको बी बोलना है और बिना एक्स वाला को सी बोलना है। तो इस एग्जाम्पल से क्लियर हो गया। आइए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल है root two x square minus four x minus three. अब यहाँ पे प्यारे बच्चों आप पहले ए बी सी का मान पहचानिए कि इसमें ए का वैल्यू क्या होगा। तो जी हाँ, ए का वैल्यू जो होगा वो एक्स स्क्वायर वाला का गुणांक होता है। तो यहाँ एक्स स्क्वायर के बगल में क्या है प्यारे बच्चों? रूट टू है, तो इसीलिए ए का वैल्यू कितना हो जाएगा? रूट टू। और बी का वैल्यू कितना हो जाएगा? तो एक्स के बगल में कितना है? माइनस फोर, इसीलिए बी का जो वैल्यू हो जाएगा वो माइनस फोर हो जाएगा। और सी का वैल्यू कितना हो जाएगा? तो बिना एक्स वाला कितना है? माइनस थ्री। ध्यान रहे प्यारे बच्चों, आप एक्स का, आप बी का वैल्यू सिर्फ अगर चार बोलते हैं कि सर यहाँ बी का वैल्यू चार होगा तो आपका गलत हो जाएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि एक्स का वैल्यू चार जो होता है उसके साथ साइन को भी लिया जाता है, ठीक है, उसके साथ माइनस है तो बी का वैल्यू माइनस चार हो गया। सी बिना एक्स वाला कौन है? थ्री नहीं बोलेंगे, माइनस थ्री बोलेंगे, यानी कि उसके पहले जो साइन रहता है प्लस रहे या माइनस रहे उसको भी हम लोग लेकर बोलते हैं। जैसे अगला एग्जाम्पल है minus three x square plus eight. हम क्या बोले प्यारे बच्चों कि एक्स स्क्वायर वाला हमेशा ए होता है, तो ए का वैल्यू कितना, यहाँ पे माइनस को लेकर बताएंगे, यानी कि उसका जो गुणांक होता है ना, उस गुणांक के लिए हम लोग को प्लस और माइनस को देखकर ए का वैल्यू निकालना होता है। तो एक्स स्क्वायर के बगल में कितना है? माइनस थ्री, तो ए का वैल्यू हो जाएगा माइनस थ्री। प्यारे बच्चों बी का वैल्यू कितना होगा? तो बी हम किसको बोलते हैं? एक्स वाला को ना, तो क्या इसमें एक्स वाला कोई है? नहीं है, इसलिए बी का वैल्यू जीरो। और सी होता है बिना एक्स वाला, तो बिना एक्स वाला आठ है, तो सी का वैल्यू आठ। आइए अगला एग्जाम्पल देखते हैं, four minus three x square. प्यारे बच्चों four minus three x square में अगर ए का वैल्यू पहचानना होगा तो हमेशा स्क्वायर वाला जहाँ रहता है उसके बगल वाला को ए बोलते हैं, लेकिन उसके बगल में तो तीन है, लेकिन प्यारे बच्चों तीन नहीं लिखना है, माइनस तीन लिखना है, इसलिए ए का वैल्यू कितना हो गया? माइनस तीन। बी किसको कहते हैं? तो एक्स वाला को बी कहते हैं। देखिए एक्स वाला को बी हम बोल रहे हैं, तो यहाँ एक्स वाला तो है ही नहीं, इसलिए बी का वैल्यू जीरो। और बिना एक्स वाला को सी बोलते हैं, तो सी का वैल्यू कितना हो गया? फोर। आइए अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। अगला एग्जाम्पल है फोर एक्स माइनस एट। अब इस फोर एक्स माइनस एट को प्यारे बच्चों हम क्या बोल रहे हैं, ए निकालना है, बी निकालना है, सी निकालना है। ए का मतलब क्या? स्क्वायर वाला, और बी का मतलब क्या?
एक्स वाला। तो यहाँ पे कोई स्क्वायर वाला दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो जब नहीं दिख रहा है तो ए का वैल्यू ज़ीरो। अच्छा बी का वैल्यू कितना? तो एक्स वाला बी होता है तो एक्स का वैल्यू कितना है? फोर। तो बी का वैल्यू फोर हो गया। सी का वैल्यू कितना प्यारे बच्चों? तो माइनस एट, क्योंकि कांस्टेंट बिना एक्स वाला कौन है? आठ, माइनस आठ है। और माइनस को लेकर ही हम लोग बताएँगे प्यारे बच्चों, क्योंकि उसके आगे का वैल्यू होता है, उसके साइन का बहुत बड़ा मान होता है, इसलिए माइनस आठ, यानी कि अगर माइनस रहेगा तो उसको साथ साथ लिखना है। अगर मान लिया कि एक और एग्जाम्पल लेते हैं प्यारे बच्चों, जैसे कि forty minus t square plus ten, अगर ये रहेगा तब यहाँ से प्यारे बच्चों अगर ए बी सी का वैल्यू पूछेगा तब हम क्या बोलेंगे? तो ए का वैल्यू हो जाएगा हमेशा स्क्वायर वाला, आप बिल्कुल रट्टा नहीं मारे क्योंकि मैथ पढ़ रहे प्यारे बच्चों, तो यहाँ पे आप एक्स स्क्वायर रहेगा ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, T square, P square, U square, L square कुछ भी हो सकता है प्यारे बच्चों। द्विघात समीकरण का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ एक्स ही रहे, वहाँ पे पावर दो होना चाहिए, ये हम लोगों का मेन ज़रूरी बात है। तो यहाँ पे forty minus t square plus ten है, तो स्क्वायर वाला का बगल में कितना है, एक छुपा हुआ रहता है, तो माइनस वन हो जाएगा, तो ए का वैल्यू माइनस वन। अच्छा बी का वैल्यू कितना प्यारे बच्चों, तो बी का वैल्यू वहाँ एक्स वाला होता था तो यहाँ टी वाला होगा, तो बी का वैल्यू हो जाएगा फोर और सी का वैल्यू हो जाएगा टेन। तो इस तरीके से कुछ एग्जाम्पल हम लोग देख रहे थे प्यारे बच्चों कि अगर कोई द्विघात समीकरण रहेगा तो उससे हम लोग ए बी सी का मान कैसे निकालते हैं। जरा एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, लास्ट एग्जाम्पल। अगर सिर्फ और सिर्फ फोर है, सिर्फ और सिर्फ फोर है, तब आप बोलिएगा कि सर ए का वैल्यू बताइए कितना होगा, तो ए का वैल्यू कितना होगा प्यारे बच्चों, जीरो, क्योंकि एकरा में एक्स स्क्वायर चाहे कोई स्क्वायर वाला नहीं है, तो यहाँ पे हम जीरो लिख दिए। बी का वैल्यू कितना है प्यारे बच्चों, बी का भी प्यारे बच्चों वैल्यू जीरो है, क्यों? क्योंकि न तो एक्स का वैल्यू है न तो टी मैंने कुछ भी का भी वैल्यू नहीं है, लेकिन सी का वैल्यू कितना, फोर। तो इस तरीके से हम लोग ध्यान से आप समझ सकते हैं कि कोई भी द्विघात समीकरण रहेगा तो उसका ए का मान, बी का मान और सी का मान कैसे निकालते हैं, ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। अगर इतना आता है तो चलिए आगे सीखते हैं। प्यारे बच्चों अगला जो है हम लोग को सीखना है विविक्त कर लिखा हुआ है, वी वी आधा क त क र, विविक्त कर, या फिर इसी को बोलते हैं विवेचक, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं डिस्क्रिमिनांट। क्या बोलते हैं इसको? डिस्क्रिमिनांट। तो अंग्रेजी से ज़्यादा मतलब नहीं रखना है, हम मेरे लिए शॉर्ट नेम होता है विवेचक, तो हम विवेचक ही बोलेंगे, या फिर विविक्तकर भी आप बोल सकते हैं। तो ये तीनों नाम में आपको जो नाम से पुकारना हो इसको आप पुकार सकते हैं, ठीक है।
तो अब हम लोग समझते हैं कि विविक्तकर क्या होता है, विवेचक क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है। हालांकि तीनों एक ही नाम से जाना जाता है, वो है आप विवेचक बोलिए, चाहे विविक्तकर बोलिए, चाहे डिस्क्रिमिनेंट बोलिए, तीनों एक ही है। चलिए इसके बारे में सीखते हैं। सबसे पहले विविक्तकर को डी से सूचित किया जाता है। अगर कहीं भी अगर मैथ में कैपिटल डी बड़ा लिखा लिखा रहे तो आप समझ जाइए कि वो क्या है, तो वो विवेचक है या विविक्तकर है या फिर डिस्क्रिमिनेंट है, क्योंकि डिस्क्रिमिनेंट का पहला लेटर क्या है, डी, इसीलिए विविक्तकर को डी से सूचित किया जाता है। सबसे पहला बा, बात आपको याद रखना होगा। चलिए अब फिर अगला लिखे हैं कि डी का मान जीरो से छोटा होने पर मूल का अस्तित्व नहीं होता है। प्यारे बच्चों, आप जो है कोई भी द्विघात समीकरण में जब d का मान निकालेंगे तो अगर जीरो से छोटा हो जाए होने पर, तो जीरो से छोटा कब होगा, जब d का मान माइनस में आएगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस में ई टी सी, समझ में आ रहा है। तो जीरो से छोटा कब होता है कोई वैल्यू, जब माइनस में आएगा तभी ना छोटा होगा। तो अगर जीरो से छोटा हो जाएगा, यानी कि प्यारे बच्चों आप ये समझिए कि d का वैल्यू जब माइनस में आएगा तब उसका मूलों का अस्तित्व नहीं होता है। मूलों का मतलब क्या प्यारे बच्चों, मूल का मतलब समझ जाते हैं हम लोग हल, ठीक है। यानी कि बहुत बढ़िया चीज़ हम लोग सीख रहे हैं अभी। अगर आप इस चीज़ों को नहीं सीखिएगा तो बाद में आपको एक्सरसाइज में प्रॉब्लम होगा प्यारे बच्चों, इसलिए समझते चलिए कि आखिर ये चीज़ क्या बोल रहा है। जीरो से अगर छोटा हो जाए, मतलब कि d का वैल्यू अगर माइनस में आ जाए, कितना भी माइनस एक आ जाए, चाहे माइनस एक हज़ार आ जाए, चाहे माइनस दो सौ तीन आ जाए, मैंने कुछ भी अगर माइनस में आता है या फिर बोले तो जीरो से छोटा आता है, तब मूल का जो अस्तित्व है वो नहीं होता है। का मतलब क्या है कि हल निकाला नहीं जा सकता है। और बहुत बढ़िया चीज़ है प्यारे बच्चों, यानी कि कोई भी द्विघात समीकरण है, अगर आप उसका विवेचक निकालते हैं, अगर विवेचक का मान यानी कि कैपिटल डी का मान जीरो से छोटा हो जाए तब उसका हल नहीं निकाला जा सकता है, उसका मूल का अस्तित्व कोई नहीं निकाल सकता है, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट कि डी का मान कैसे निकलेगा, तो प्यारे बच्चों डी का मान निकालने के लिए एक फार्मूला है जिसको बोलते हैं डी बराबर B square minus four A C, ठीक है। तो डी बराबर क्या फार्मूला है, B square minus four A C. कोई भी द्विघात समीकरण रहेगा तो अभी हम लोग सीखे ना कि ए का मान कैसे निकाला जाता है, बी का मान कैसे निकाला जाता है, सी का मान कैसे निकालता है। जब ए बी सी का मान निकल जाएगा तब आपको कोची का मान निकालना है, डी के मान। अगर डी के मान B square minus four A C के फार्मूला से बी के जगह पे बी रख दीजिएगा, उसका स्क्वायर कर दीजिएगा, माइनस फोर फिर ए फिर सी को मल्टीप्लाई करके घटा लेना है।
तो अगर ये फार्मूला से हम लोग d का मान निकालेंगे, अगर d का मान जीरो से छोटा हो गया या फिर माइनस में हो गया, तब उसका मूल का अस्तित्व नहीं है। उतना ही पे हम लिख देंगे कि इसे हल नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसका मूलों का अस्तित्व नहीं है। अच्छा, फिर लिखे होंगे कि यदि d का वैल्यू जीरो से देखिए बड़ा बराबर आ जाए या फिर d का मान देखिए जिधर मुंह खुला रहता है उधर बड़ा होता है, तो यदि d का मान जीरो से बड़ा है माने कि पॉजिटिव है या फिर जीरो भी आ जाए तब मूल जो है निकाला जाता है। तो अगर कोई पूछेगा कि ऐसा करो ना भाई कि द्विघात समीकरण को कब हल किया जा सकता है, तो आप बोलेंगे कि d का मान जीरो से बड़ा होना चाहिए या फिर d का वैल्यू जीरो भी आ जाएगा तब पर भी उसका हल निकाला जा सकता है, उसको मूल निकाल सकते हैं, उसको हल किया जा सकता है। यानी कि अगर हम मान लिया जाए कि कोई द्विघात समीकरण है और उस द्विघात समीकरण का हल निकालना है और d का वैल्यू आ गया जीरो निकाल रहे, तो अब कैसे डिसाइड करेंगे किसका होगा कि नहीं होगा। तो प्यारे बच्चों d का वैल्यू अगर जीरो आ जाता है या फिर d का वैल्यू प्लस में आता है, प्लस एक प्लस दो यानी कि बड़ा, तब पर भी हम इसको निकाल सकते हैं। लेकिन d का वैल्यू अगर प्यारे बच्चों माइनस में आ गया तब उसको हल नहीं निकाल सकते हैं। और d का मान कैसे निकलता है प्यारे बच्चों, तो ये फार्मूला से b square minus four A C, वही बात लिखा हुआ है यहाँ पे कि d का वैल्यू अगर जीरो से बराबर भी आ जाए या फिर जीरो से बड़ा आ जाए तो मूल जो है निकाला जाता है। जैसे कि प्यारे बच्चों एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं। एक एग्जाम्पल है two x square minus four x plus three, ठीक है। अब इसका बोल रहा है कि आप विवेचक ही खाली निकालिए, हल नहीं कीजिए। अगर कोई सवाल में विवेचक निकालना रहेगा तब खाली हम विवेचक निकालेंगे, ये विवेचक का फार्मूला है d बराबर। अगर बोलेगा कि हल कीजिए तो कोई भी सवाल को आज से याद रख लीजिए प्यारे बच्चों कि आंख बंद करके हल नहीं करने लगेंगे, आप पहले उसको चेक कीजिए कि क्या इसको हल किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है। उसके लिए चेक करने का फार्मूला है, ठीक है। यानी चेक करे वाला मशीन के फार्मूला याद रखना है, यही आपको चेक करेगा कि कहाँ फॉल्ट है कि सही है। अगर सही रहेगा तब आप आपको आगे का काम करना है। तो ये ऐसा मशीन है जो फॉल्ट को चेक करता है। अगर फॉल्ट में जीरो आए और सॉरी फॉल्ट मैंने कब कहेंगे, जब जीरो से छोटा हो जाएगा। तो ये एक ऐसा मशीन है जो आपको चेक करना होगा हर कदम कदम पे कि क्या इसका हल किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें सिर्फ बोल रहा है कि विवेचक का मान हमको निकाल के दिखाओ। तो सबसे पहले विवेचक का मान तभी ना आप निकालिएगा जब ई वाला में से आप ए का मान, बी का मान और सी का मान चुनिएगा। तो इसमें से आप ए का मान चुनिए, तो ए का मान किसको कहते हैं, एक्स स्क्वायर वाला को ए बोलते हैं। तो एक्स स्क्वायर के जगह पे कितना है, टू, गुणांक दो है, तो ए का वैल्यू दो हो गया।
बी का मान कितना होगा, तो एक्स वाला को बोला जाता है बी, तो यहाँ हो जाएगा बी का वैल्यू माइनस फोर, और सी का वैल्यू कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, तीन, बिना एक्स वाला। जैसा कि ए का मान, बी का मान और सी का मान लिख दिए। जब ए का मान और बी का मान और सी का मान लिख दिए तब डी बराबर फार्मूला नहीं आता है B square minus four A C, क्योंकि विवेचक तो निकालने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे डी निकालिएगा तो माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि बी स्क्वायर है तो माइनस फोर का स्क्वायर, फिर फार्मूला में माइनस है तो माइनस देंगे, देखिए माइनस है तो माइनस देंगे, फिर फोर ए सी तो फोर दे दिए, ए का वैल्यू देख लीजिए दो है तो दो रख दिए, सी का वैल्यू यहाँ से तीन है तो तीन रख दिए, तो माइनस चार का स्क्वायर कितना हो गया प्यारे बच्चों, सोलह, और ये माइनस का माइनस, क्योंकि माइनस का भी माइनस का स्क्वायर कितना होता है, माइनस का स्क्वायर हमने माइनस चार गुने माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर का मतलब क्या, माइनस चार गुने माइनस चार, और माइनस माइनस प्लस चार चौका सोलह, इसीलिए इसका वैल्यू हो जाएगा प्लस सोलह, लेकिन माइनस चार दूना का आठ और आठ त्रिके चौबीस, तो सोलह में से चौबीस गया तो कितना बचेगा, माइनस आठ। तो प्यारे बच्चों इसका विवेचक का जो आंसर आ गया माइनस आठ, लेकिन आप समझ पा रहे होंगे कि जब माइनस आठ आ गया तो इसको हल नहीं कर सकते हैं, इसका हल ज्ञात कोई नहीं कर सकता है, यानी कि कहीं का क्यों ना हो पढ़ा लिखा व्यक्ति चाहे कुछ भी हो, उसका हल x का मान निकलिए नहीं सकता है। यहाँ निकल, कोई बोलेगा कि यहाँ से x का मान निकाल के दिखाओ, तो हम उसको पहले चेक करेंगे कि ये कैसन सवाल दिया है, ठीक है। और चेक करने के लिए यही विवेचक डिसाइड करता है कि उसका मान निकलेगा कि ना निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसलिए लिख दिए हैं कि इसका हल जो है नहीं किया जा सकता है। क्यों नहीं किया जा सकता है? क्योंकि ये माइनस में आ गया। अगर यही जीरो आ जाता, चाहे जीरो से बड़ा आ जाता, यानी कि जीरो रहेगा तब पर भी निकालना है, जीरो से इधर नहीं निकलता है, माइनस में नहीं, इधर निकलता है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग विवेचक को सीख लिए हैं, अब आगे कुछ है उसको सीखते हैं। प्यारे बच्चों अब आइए आते हैं हम लोग मेन टॉपिक पे, जो सूत्र लिखा हुआ देख पा रहे होंगे। सूत्र है, इसी को हम लोग बोलते हैं द्विघाती सूत्र। इसी को क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? द्विघाती सूत्र। अब ये द्विघाती सूत्र का फार्मूला क्या है? X बराबर minus b plus minus root d बटा में टू ए। ये द्विघाती सूत्र कहलाता है। द्विघाती सूत्र नाम कैसे पड़ा? तो द्विघात समीकरण को हल करने के लिए बहुत अच्छा सूत्र है, यानी कि शॉर्ट सूत्र है, इसी को हम लोग बोलते हैं द्विघाती सूत्र। तो याद रखिएगा द्विघाती सूत्र का फार्मूला क्या है?
तो minus b plus minus root under d, यही डी का मतलब क्या प्यारे बच्चों? विवेचक, जो अभी अभी हम लोग पहले सीखे हैं, विवेचक बटा में टू ए। अब अब फार्मूला लगाना कैसे है, x का मान कैसे निकालना है, यानी कि देखिए हम पढ़े हैं ना पहले कि गुणनखंड विधि, पूर्ण वर्ग विधि, द्विघात सूत्र, तो दो से तो कर ही सकते हैं। अब द्विघाती सूत्र के माध्यम से, और ये बहुत शॉर्ट है क्योंकि सब चीज जो है सूत्र पे काम करना रहता है, तो फार्मूला पहले याद रख लीजिए, minus b plus minus root d बटा टू ए। चलिए अब हल करने के लिए सिखाते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं द्विघाती सूत्र। जैसे एग्जाम्पल में एक क्वेश्चन है, x square plus two x minus एक सौ तैंतालीस बराबर जीरो। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों कोई भी द्विघात समीकरण को सॉल्व करना रहे, हल निकालना रहे, x का मान निकालना रहे, तो आप क्या करेंगे, तो उसको a का मान, b का मान, c का मान निकालेंगे। तो यहाँ से a का मान कितना है प्यारे बच्चों, एक, क्योंकि x स्क्वायर वाला को a बोलते हैं, जान ही रहे हैं आप। B का वैल्यू हो गया दो, क्योंकि x वाला का मान होता है b, और बिना x वाला कौन है, माइनस एक सौ तैंतालीस। यहाँ a का मान, b का मान और c का मान पता चल गया। तो अब पता चल गया, उसके बाद आपको चेक करे वाला मशीन लगाना है। तो चेक करे वाला मशीन कौन है, d। हर सवाल पे आपको d निकालना ही निकालना है प्यारे बच्चों, इससे छुटकारा नहीं है। अब d का फार्मूला क्या है, b square minus four A C. अब b के जगह पे कितना रखिएगा, टू, तो टू का होगा स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा फोर, फिर माइनस, तो माइनस फोर ए सी, तो फोर इंटू ए, ए का वैल्यू वन और सी, सी का वैल्यू देखिए माइनस एक सौ तैंतालीस ब्रैकेट में लिखा हुआ है क्योंकि माइनस है। अब दो का स्क्वायर तो चार हो गया, और ये वाला माइनस और ये वाला माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, और एक सौ तैंतालीस को चार से गुना कीजिएगा तो पाँच सौ बहत्तर, और पाँच सौ बहत्तर को चार जोड़िएगा तो पाँच सौ छिहत्तर। आप यहाँ से देख पा रहे होंगे चेक करने वाला मशीन जो रिजल्ट दिया वो प्लस में पाँच सौ छिहत्तर आया। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि यहाँ मूलों का अस्तित्व है। जब मूलों का अस्तित्व रहेगा तभी ई वाला द्विघाती सूत्र का फार्मूला लगाना है प्यारे बच्चों, क्योंकि द्विघात मूलों का अस्तित्व रहेगा तभी ना आगे सॉल्व कर सकते हैं हम लोग। तो इसी तरीके से यहाँ पे मूलों का अस्तित्व है, जब हो गया तब आप x का फार्मूला लगाइए। तो x का फार्मूला क्या है, minus b plus minus root d बटा में टू ए, यही फार्मूला होता है x बराबर, देख लीजिए। अब क्या रखना है, तो माइनस तो सवाल में है तो इसलिए हम यहाँ पे माइनस किए हैं, और b का वैल्यू देख लीजिए टू है, तो यहाँ b का वैल्यू टू है, यहाँ वाला टू यहाँ रख दिए हैं।
और प्लस माइनस, तो प्लस माइनस तो फार्मूला में है तो प्लस माइनस कर दिए। रूट डी, तो डी का मान कितना आया? पाँच सौ छिहत्तर, तो पाँच सौ छिहत्तर कर दिए। बट्टा में टू ए, तो ए का मान कितना प्यारे बच्चों, देखिए ए का वैल्यू वन, तो टू इंटू वन, पॉइंट नहीं समझना है, पॉइंट को हम लोग गुना भी बोलते हैं, टू इंटू वन। तो यहाँ क्या बन गया प्यारे बच्चों, अब अच्छा से देखिए तो माइनस टू और प्लस माइनस और पाँच सौ छिहत्तर का स्क्वायर रूट कितना होगा, तो जब आप पाँच सौ छिहत्तर का स्क्वायर रूट निकालेंगे तब ये बनेगा चौबीस, ठीक है, और बट्टा में टू, तो यानी कि इसका वर्गमूल निकल के आ गया चौबीस। अब यहाँ से देखिए प्लस भी है और माइनस भी है, तो बीच वाला का ही प्लस माइनस लिया जाता है, ये नहीं कि इधर वाला, बीच वाला में प्लस भी है, फार्मूला में माइनस भी है, तो इसलिए अब इसको दो पार्ट में हम लोग बांटे हुए हैं, एक बार प्लस लेना है, एक बार माइनस लेना है। तो एक बार प्लस लेंगे तो माइनस टू का तो टू रहेगा ही रहेगा, ये वाला बीच में जो प्लस माइनस है इसको हम लोग अलग अलग तोड़ते हैं, तो यहाँ प्लस ले लिए चौबीस बटा में दो, और अब की बार में माइनस टू तो रहेगा रहेगा, खाली ई वाला अलग अलग होता है, एक बार प्लस ई अलग होगा, ई माइनस अलग होगा। तो यहाँ माइनस वैल्यू लिए हैं, भी का मतलब वैल्यू मान, तो माइनस वाला लिए हैं तो यहाँ हो जाएगा माइनस टू और ई हो जाएगा माइनस चौबीस बटा में दो। अब इसको अगर आप जोड़ घटाव करेंगे तो आएगा बाईस, क्योंकि प्लस वाला का मान हो जाता है, और दो से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह, और यहाँ पे आप करेंगे तो माइनस छब्बीस बटा दो माइनस तेरह। ये भले माइनस में आ गया तो ये अमान्य उत्तर है, लेकिन हम लोग का तो दो गो सॉल्यूशन आना चाहिए ना, क्योंकि द्विघात समीकरण है तो द्विघात समीकरण का दो गो सूत्र होता है। तो इस तरीके से प्यारे बच्चों हम लोग द्विघाती सूत्र की सहायता से हम लोग दो गो मान निकाल सकते हैं। जैसे कि पहले हम लोग गुणनखंड विधि द्वारा निकालते थे, पूर्ण वर्ग विधि द्वारा निकालते थे, तो आज हम लोग द्विघाती सूत्र के सहायता से भी x का मान निकाल सकते हैं। तो इस तरीके को अपनाना होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। प्यारे बच्चों अगला एग्जाम्पल है, सवाल कुछ इस तरीके से था कि y plus one by y बराबर में थ्री, ये सवाल था, ठीक है। अब इस सवाल को सॉल्व करना था किसकी सहायता से, तो द्विघात सूत्र की सहायता से हम अभी सॉल्व कर रहे हैं। तो इस y को हम y बटा वाई एक लिख दिए और प्लस एक बटा वाई को एक बटा वाई छोड़ दिए बराबर में तीन। अब एक और y का एलसीएम कितना हो जाएगा, y, एक से ये y बार में कटेगा और इस y को y से गुना करेंगे तो y का स्क्वायर प्लस y से y का डिवाइड करेंगे तो एक बचेगा और एक को एक से गुना करेंगे तो एक, यानी कि यहाँ पे आप एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेके जैसे भिन्न का जोड़ घटाव करते हैं वैसा ही कर लीजिए, बराबर इधर कितना बचेगा तीन, और इस तीन को लिख सकते हैं तीन बटा एक।
प्यारे बच्चों, हम लोग जानते हैं कि यहाँ से तिरछा तिरछी गुना होता है, तो वाई स्क्वायर प्लस वन को वन से गुना करेंगे तो वही का वही रहेगा, वाई स्क्वायर प्लस वन बराबर तीन को जब वाई से गुना करेंगे तिरछा तिरछी गुना, तो यहाँ तीन को वाई से करेंगे तो तीन वाई। अच्छा, हम लोग जानते हैं कि द्विघात समीकरण में बराबर के इधर जीरो होना चाहिए। एक बात और याद रखनी चाहिए कि क्योंकि a a x square plus b x plus c बराबर जीरो होता ना है, तो यहाँ बराबर के आगे इधर कितना होना चाहिए, जीरो। तो इसको इधर जीरो बनाने के लिए थ्री वाई को इधर लाना पड़ेगा, तो वाई स्क्वायर प्लस वन तो पहले से ही था, हम इसको इधर ला दिए तो माइनस थ्री वाई और बराबर इधर बच गया जीरो। जब इतना आ गया प्यारे बच्चों, तो यहाँ से आप ए का वैल्यू निकाल लीजिए, तो ए का वैल्यू कितना होता है, तो स्क्वायर वाला होता है। यहाँ ये मतलब नहीं रखता है कि वाई स्क्वायर है चाहे एक्स स्क्वायर है, आप स्क्वायर वाला का बगल वाला होता है ए का मान, तो वाई स्क्वायर है, इसके बगल वाला मान हो गया ए। बी का वैल्यू कौन हो गया, तो एक्स का वैल्यू एक्स के बगल वाला होता है, तो यहाँ वाई में है तो वाई के बगल वाला बी का हो गया मान माइनस थ्री। सी का वैल्यू बिना एक्स बिना वाई वाला तो वन। अब सबसे पहले डी का मान निकालिए, तो डी का वैल्यू कैसे निकलेगा प्यारे बच्चों, b square minus four a c. तो बी स्क्वायर का वैल्यू कितना, तो माइनस थ्री का स्क्वायर, तो माइनस थ्री का स्क्वायर प्यारे बच्चों नौ, minus four a into c, तो ए का वैल्यू कितना होगा वन, और यहाँ सी का भी वैल्यू वन है, तो नौ में से चार गया प्यारे बच्चों कितना आया पाँच। तो हम ये बोल सकते हैं कि इनका मूलों का क्या है, अस्तित्व है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लस में मान आया है, अगर यही माइनस में आ जाता तो मूलों का अस्तित्व नहीं है लिख के और बस इतना ही पर आंसर छोड़ देते। लेकिन मूलों का अस्तित्व है, तो जब अस्तित्व रहता है तब आपको आगे का काम करना पड़ेगा। प्यारे बच्चों, अब हमको द्विघाती सूत्र की सहायता से निकालना है, तो द्विघाती सूत्र फार्मूला याद है, x बराबर minus b plus minus root d बटा टू ए होता है, लेकिन वहाँ x होता था, यहाँ पे जो हमको सवाल है वो y में दिया है, तो y का मान निकालेंगे हम लोग। अगर यहाँ x x रहता तो x बराबर लिखते हैं, यहाँ t t रहता तो t बराबर लिखते हैं। तो यहाँ चूंकि y का मान ना निकलेगा तो y का वैल्यू क्या होगा, तो y का वैल्यू भी वही formula minus b plus minus root d बटा में टू ए। यहाँ पे सिर्फ आपको ध्यान देना है कि कौची है सवाल में, ये ना कि सवाल में रहे y और आप यहाँ लिख दीजिए x, तो मामला थोड़ा सा गड़बड़ है, मैथ में थोड़ा सा सोच समझ कर कदम रखना पड़ता है। तो यहाँ y बराबर लिख दिए minus b plus minus root d by two a. अब माइनस तो ऑलरेडी हमको सवाल में है, और b का मान कितना है, तो b का वैल्यू माइनस थ्री है, तो यहाँ पे माइनस थ्री रख दिए, plus minus root under root तो सवाल में लगाना है, और d का मान कितना पाँच बटा में टू ए, तो टू गुना एक प्यारे बच्चों आप जरा यहाँ देखिए तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस थ्री, तो यहाँ रख दिए प्लस थ्री, और यहाँ प्लस माइनस तो प्लस माइनस, और रूट पाँच तो रूट पाँच बट्टा में दो गुना एक दो। प्यारे बच्चों यहाँ तो पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा, वहाँ पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल निकल रहा था। तो प्यारे बच्चों आप ये समझिए कि जिसका वर्गमूल निकलेगा उसका वर्गमूल निकाल देना है, जिसका नहीं निकलेगा वैसी छोड़ देना है। तो यहाँ वैसी छोड़ दिए, रूट पाँच का रूट पाँच छोड़ दिए। अगर यही रूट चार रहता तो चार के जगह पे यहाँ दो लिख देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे प्लस मान लेंगे तो तीन प्लस रूट पाँच बटा दो एगो आ जाएगा, एगो आ जाएगा तीन माइनस रूट पाँच बटा दो। तो यही तक हम लोगों को आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे रूट के अंदर जो है पाँच चार पाँच रहे कुछ रहे, जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकल रहा है, तो यहीं तक आंसर। तो प्यारे बच्चों हम लोग इस तरीके से सॉल्यूशन करते हैं। चलिए आपको हम दिखाते हैं एक्सरसाइज 4.3 का पहला क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए क्या बोल रहे हैं, यदि निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के मूलों का अस्तित्व, देखिए ध्यान से देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, मूलों का अस्तित्व हो तो इन्हें पूर्ण वर्ग विधि के माध्यम से हल कीजिए। प्यारे बच्चों हम लोग चूंकि पिछले क्लास में ये मूलों का अस्तित्व चेक करने वाला जो आ, मशीन है इसके बारे में नहीं पढ़े थे, ये मूल का अस्तित्व क्या बोल रहा था इसको हम लोग चेकआउट करने के लिए मशीन को पढ़बे नहीं किए थे, इसलिए मेरे बहुत सारे प्यारे छात्रों क्या किए हैं, सबको हल कर दिए हैं बिना चेक किए हुए। यही कारण है प्यारे बच्चों कि तीसरा या चौथा ऐसा करके कुछ क्वेश्चन में वो लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था कि सर इसका बनिए नहीं रहा है। तो प्यारे बच्चों एकदम आपका सही सोचावट है। और दूसरी बात कि आपने जो ट्राई किया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि देखिए मैथ एक प्रैक्टिस का चीज़ है, आप गलती कीजिए, अगर आप गलती करते हैं तभी कुछ अच्छा सीख पाते हैं। तो आप क्या किए होंगे, पहला दूसरा तीसरा चौथा सबको बनाने का प्रयास किए होंगे, लेकिन अब जो काम करना है उसको हम लोग सिखा रहे हैं कि अब जो काम है कैसे करना है। यानी बोला जाए तो ये जो आप काम किए हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन अब क्या करना है उसको जो है बढ़िया फेयर कॉपी में उसको नहीं उतारना है, क्योंकि इसमें देखिए क्या क्वेश्चन बोल रहा है, निम्नलिखित द्विघात समीकरणों का मूल का अस्तित्व होगा तब इन्हें पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सॉल्व करना है। यानी कि पहला क्वेश्चन अगर बात करें तो पहला क्वेश्चन क्या है, टू एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। प्यारे बच्चों चूंकि पिछले दिन हम लोग मूल का अस्तित्व को चेक करने का रूल नहीं सीखे थे इसलिए हम लोग को प्रॉब्लम हो रहा था। तो यहाँ से पहले आप ए का मान निकालिए, तो ए का वैल्यू टू हो गया, बी का वैल्यू माइनस सात हो गया, सी का वैल्यू तीन हो गया।
अब इतना चीज करने के बाद आप d का मान निकालिए, b square minus four A C. तो बी स्क्वायर का मतलब कितना, माइनस सात का स्क्वायर माइनस फोर, ए का मान कितना टू, सी का मान कितना थ्री, तो माइनस सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, माइनस चार दूनी के आठ थ्री के चौबीस। तो अब यहाँ पे देखिए उनचास में से चौबीस किया तो कितना बचेगा पच्चीस। तो अब पच्चीस हो गया तो प्यारे बच्चों लिखना पड़ेगा कि अतः, यहाँ लिखिएगा, यहाँ द्विघात समीकरण के, द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व है, मूलों का अस्तित्व, अस्तित्व है, ठीक है। जब मूलों का अस्तित्व हो गया तो प्यारे बच्चों अब x बराबर minus b plus minus root d by two वाला फार्मूला नहीं लगाना है, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि जब रहेगा मूलों का अस्तित्व तब पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सॉल्यूशन करना है। समझ में आ रहा है? तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, पूर्ण वर्ग विधि द्वारा फिर से सवाल लिखना पड़ेगा, two x square minus seven x plus three बराबर जीरो। तब पूर्ण वर्ग विधि जैसे बताए थे कि यहाँ टू एक्स स्क्वायर है तो दोनों तरफ दो से गुना करना पड़ेगा, तब यहाँ से आपको चलना पड़ेगा आगे। समझ पा रहे होंगे। अगर मान लिया जाए कि यहीं अगर आपका माइनस में आ जाता तब यहाँ लिख देते कि यहाँ द्विघात समीकरण का मूलों का अस्तित्व नहीं है, अतः इसे हल नहीं किया जा सकता है। अगर मान लिया जाता माइनस में आता तो क्या लिखते हैं, यहाँ द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व नहीं है, इसे हल नहीं किया जा सकता। जैसे कि प्यारे बच्चों आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर चौथा, यहाँ पे जब आप निकालिएगा b square minus four A C तो ये माइनस में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जब माइनस में आ जाएगा तो यहाँ पे हम लोग नहीं कर सकते हैं, तो चौथा सवाल में हम लोगों का सॉल्यूशन नहीं होगा। बाकी इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड में हम लोग सवाल को सॉल्यूशन कर सकते हैं। अच्छा, फिर दूसरा सवाल क्या बोल रहा है, उपयुक्त प्रश्न एक में दिया गया द्विघात समीकरण के मूल द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन फिर से आपको बनाना है बिल्कुल अच्छे तरीके से। पहला वाला सभी सवाल में पहले आप डी का मान निकालिएगा जैसे हम बताए हैं। अगर मूलों का अस्तित्व रहेगा तब पूर्ण वर्ग विधि द्वारा, यानी कि दोनों तरफ दो से गुना कराकर जैसे पूर्ण वर्ग विधि बना है, पूर्ण वर्ग विधि द्वारा पहला सवाल में बनाना है, ठीक है। लेकिन दूसरा क्या बोल रहा है कि पहला वाला फिर से चार गो सवाल है ना, पहला दूसरा तीसरा चौथा। अब इसी सवाल को आप दूसरा मेथड कौन सा, द्विघाती सूत्र से ज्ञात कीजिए। और प्यारे बच्चों आपको यहाँ पे दूसरा वाला में भी समझिए कि चार गो सवाल ना हुआ, क्योंकि पहला सवाल में आपको पूर्ण वर्ग विधि द्वारा करना है और दूसरा वाला में यही चारों क्वेश्चन को द्विघाती सूत्र की सहायता से करना है। तो पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन आपको फिर से बनाना होगा, पहला का भी चार क्वेश्चन और दूसरा का भी चार क्वेश्चन, तो टोटल मिलाकर कितना क्वेश्चन हुआ, आठ क्वेश्चन आपको आज का वक्त है। हालांकि देखिए यहाँ पे द्विघाती सूत्र यानी कि एकरा में द्विघाती सूत्र किसको कहते हैं, minus b plus minus root d by two है ना। तो यहाँ पे ये वाला फार्मूला लगाकर सवाल यही रहेगा, लेकिन ये वाला फार्मूला लगाकर आपको सॉल्व करना है और आप पाएंगे कि दोनों का भी सेम सेम आंसर आ रहा है। तो आपको प्यारे बच्चों पहला और दूसरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है। अगले दिन हम लोग 4.3 एक्सरसाइज का तीसरा सवाल से आगे डिस्कस करेंगे। टोटल देख पा रहे होंगे ग्यारह क्वेश्चन है, हाँ टोटल ग्यारह ही क्वेश्चन है। तो इस तरीके से आज के क्लास को यहाँ तक समाप्त करते हैं। धन्यवाद।